हमारे यूपी के मुरादाबाद जिले की ट्रैफिक पुलिस ने एक बहुत यानोखी पहल के शुरुआत की है मुरादाबाद जिले में अगर कोई भी वेक्ति ट्रैफिक नियमों को तोड़ता है तो उसका चालान नहीं बलकि उसे तीन घंटे की फिल्म दिखाई जाएगी ट्रैफिक नियमों का उलंगन करने वाले अब तक लगबग 600 लोगों को पकड़ कर ये फिल्म दिखाई गई है तीन घंटे की फिल्म ट्रैफिक नियमों से समंधित है इसमें ट्राफिक नियमों के प्रती जागरुकता बढ़ाने वाली बातें बताई गई हैं साथे जिन लोगों को ये फिल्म दिखाई जाती है उनसे वचन भी लिया जाता है कि अब भविश्य में वो ऐसा काम नहीं करेंगे क्योंकि जान है तो ही जाहन है आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश में मोटर वाहन अधनियम 1989 के तहर्ट ट्राफिक रूल तैंक किये गए हैं साल 2019 में इसमें संशोधन भी किया गया है ट्राफिक रूल के उलंगन के मामले में अमूमन सड़क पर चलते समय यातायात नियमों को ना मानने हेलमेट ना पहनने और सीट बेल्ट ना बादने ड्राइविंग के समय धूमरपान और शराब का सेवन करने ट्राफिक लाइट्स और संकेतकों को ना मानने सड़क पर निर्धारित गती का सम्मान ना करने और गलत दिशा में ओर्टेक करने और ड्राइविंग के समय वाहनों के बीच अंतर ना बना कर रखने के साथ ही अपने गाड़ी की मरमत पर विशेश ध्यान नहीं देना ट्रैफिक उलंगन के मामलों में अकसर सामने आता है आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी इसके बारे में हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें साथी यूपी जुड़ी और तमाम लेटिस खबरों के अपडेट के लिए देखते ही हमारे चैनल बातें यूपी की